Welcome back दोस्तों। पिछला साल बजट स्मार्टफोन के लिए खास नहीं रहा क्योंकि जीएसटी हाइक हो गई, प्रोडक्शन इशू और लॉकडाउन के चलते कंपनीज ने प्राइस इंक्रीज कर दिए थे दस हज़ार की रेंज वाले स्मार्टफोन की। लेकिन जैसे ही 2021 आया दोस्तों, यहाँ पे कुछ नए लॉन्चेज भी देखने को मिले इस रेंज के अंदर और जो पुराने स्मार्टफोन थे उनके भी प्राइस डिक्रीज हो गए थे। आपको एक्चुअली इस रेंज में चाहिए क्या होता है, एक अच्छा खासा ओवरऑल एक्सपीरियंस चाहिए होता है with solid build, great battery life और डिस्प्ले जो कि डे टू डे यूज के लिए सही हो और इम्प्रूव्ड कैमरास भी आपकी टॉप प्रायोरिटी में शामिल रहती है। मैं आपको इस वीडियो के अंदर दस हज़ार के अंदर मिलने वाले स्मार्टफोन्स के बारे में बताऊंगा। चार ही स्मार्टफोन बताने वाले जो कि आपके लिए बेस्ट रहने वाले, इन्हें आप मई के महीने में परचेस कर सकते हो, ये आपके लिए वर्थ बाइंग साबित हो सकते हैं। लेकिन वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए वीडियो पे आगे बढ़ते हैं। You're watching YouTube channel Techexplainer, चलिए जानते हैं कुछ बढ़िया। शुरुआत करते हैं इस लिस्ट के पहले स्मार्टफोन से। दोस्तों यदि आपको full H D plus screen चाहिए, इसके अलावा फास्ट चार्जिंग होना चाहिए, बेटर परफॉर्मेंस मिल जाना चाहिए, तो हमारे लिस्ट में सबसे पहले पोजीशन पे आता है Redmi 9 Prime। मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ, यहाँ पे रैंकिंग के हिसाब से कुछ भी नहीं है, आप लोग रैंकिंग डिसाइड कर लेना। ये ऐसा पहला डिवाइस है इस लिस्ट का जो कि अपनी फुल एच डी प्लस डिस्प्ले को सपोर्ट करता है। Okay, with Redmi 9 Prime you get a 6.53 inches full HD plus IPS LCD screen with a water drop notch. It has a 19 to 5 to 9 ratio and a peak brightness of 400 nits under the hood. Redmi 9 Prime में मौजूद है MediaTek Helio G80 जो कि बजट कैटेगरी में डिसेंट लेवल गेमिंग के लिए यूजफुल साबित होगा। कैमरास में क्वाड कैमरास मिलते हैं जहां 13 MP का मेन लेंस है, एक 8 MP वाला अल्ट्रावाइड सेंसर है और बाकी माइक्रो डेप्थ सेंसर मिलेंगे। On the front you get 8 MP selfie camera, 5020 milliamp per hour वाली बैटरी मिलती है, साथ में 18 वाट की फास्ट चार्जिंग मौजूद है, which can be charge via type C port. हर एक स्मार्टफोन के प्रोस एंड कॉन्स होते हैं, यहाँ पे आपको एवरेज कैमरास देखने को मिल जाते हैं। कैमरास के साथ में अगर आप कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो तो आपके लिए वर्थ बाइंग साबित हो सकता है, क्योंकि आपको फुल एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलती है, फास्ट चार्जिंग मिल जाती है और परफॉर्मेंस अच्छा खासा मिल जाता है। इसके जगह में आपको पोको एम टू रीलोडेड भी प्रेफर कर सकता था, लेकिन वहां पे आपको बॉक्स के अंदर अठारह वाट का फास्ट चार्जर देखने को नहीं मिलता है। चलिए दोस्तों, अभी आपको चाहिए एक अच्छे खासे कैमरास, बड़ी battery life, decent design, stereo speaker, solid battery life और एक full H D plus resolution display. मैं बोलूंगा Redmi 9 Power आपके लिए हाईली रिकमेंडेबल डिवाइस है दोस्तों, क्योंकि ये लिस्ट का पहला ऐसा डिवाइस है जहां पे आपको 48 MP का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। With this you get 48 MP main sensor, 8 MP ultra wide angle lens with 120 degree field of view, 2 MP micro and 2 MP depth sensor. On the front panel you get 8 MP selfie. Display में 6.53 इंचेस की full HD plus IPS LCD display है। टीवी रेनलैंड सर्टिफाइड है इसकी डिस्प्ले, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन मिल जाता है। प्रोसेसर में आपको मिलेगा Snapdragon double six two which is built at 11 nanometer process, 2.0 gigahertz की मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी देता है। Four G B of L P D R four X RAM and U F S two point one का नेटिव स्टोरेज मिल जाता है।
6000 mAh की एक इन्वर्टर लाइक बैटरी मिल जाती है दोस्तों, और इस रेंज में पहला ऐसा डिवाइस जो कि सबसे बड़ी बैटरी को सपोर्ट कर रहा है। अल्ट्रा वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको बॉक्स के अंदर 22.5 वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा, which is big bonus point for you. वैसे जो प्राइसिंग वगैरह इसकी आप देखने जाओगे तो पाँच सौ रुपये आपको ऊपर के देने पड़ेंगे, मतलब दस हज़ार पाँच सौ रुपये इसकी प्राइसिंग है, लेकिन भाई ये आपके लिए वर्थ बाइंग साबित हो सकता है। हमारी लिस्ट में आता है सेकेंड पोजीशन पे। चलिए दोस्तों, अभी आपको एक्सीलेंट बैटरी लाइफ के साथ में नियर टू स्टॉक एंड्रॉइड वाला एक्सपीरियंस चाहिए, सॉलिड बिल्ड क्वालिटी हो, मैं बोलूंगा Moto G ten power is worst consideration for you. दोस्तों यहाँ पे आपको थिंक शील्ड वाला प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, which is identical to Knox security, जो कि आपको सैमसंग के फोन में देखने को मिलता है। दो साल तक आपको सिक्योरिटी अपडेट्स मिलने वाले इस फोन के साथ। डिस्प्ले में 6.5 इंचेस की H D plus I P S L C D display मिलेगी। जी हाँ, एच डी प्लस पैनल मौजूद है, लेकिन कैमरास दोस्तों यहाँ पे आपको 48 एमपी का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलते हैं, जहाँ मेन सेंसर के साथ में 8 एमपी का अल्ट्रावाइड सेंसर है और दो दो एमपी के माइक्रो डेप्थ सेंसर मौजूद है। On the front you get 8 MP selfie. Processor wise Snapdragon 460 वाला चिपसेट है, इसके साथ में 6000 एम एच की बड़ी सी बैटरी है जो अपने 15 वाट फास्ट चार्जिंग के साथ में आ रही है। मैं बोलूंगा दोस्तों, यदि आपको लो लाइट फोटोग्राफी नहीं करना है, गेमिंग वगैरह नहीं करना है, आपको नियर टू स्टॉक एंड्रॉइड वाला एक्सपीरियंस चाहिए, बड़ी बैटरी लाइफ होना चाहिए और डिसेंट परफॉर्मेंस के साथ में आप गुजारा कर सकते हो, मैं बोलूंगा मोटो जी टेन पावर आप ले सकते हो। लेकिन यदि आपकी प्रायोरिटी है परफॉर्मेंस और कैमरास, तो ये डिवाइस आपके लिए नहीं है, मैं पहले ही बता रहा हूँ। चलिए, अभी आपकी प्रायोरिटी बन जाती है एक बड़ी बैटरी लाइफ के साथ में बेहतर performance with refined software experience. हमारे लिस्ट में आता है आखिरी पोजीशन पे Narzo thirty A. The successor of Narzo 20A is now powered by Helio G85 processor, which is a budget gaming chipset with its gaming suite. अपने डायमंड स्ट्राइक डिजाइन के साथ में आया था, just like Narzo 20A। 6000 milliampere hour वाली मैसिव बैटरी इसमें मौजूद है और 18 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट इसमें मौजूद है। As for the optics there is a 13 MP primary sensor on the rear backed by a 2 MP secondary depth sensor. To the front you get a 8 MP selfie sensor. Display में 6.5 इंचेस की HD plus IPS LCD display है। ये डिवाइस आप तब बाय करना जब आपको बैटरी लाइफ एक्सीलेंट चाहिए, साथ ही साथ आप गेमिंग के लिए कोई फोन परचेस करने जा रहे हो। सो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे चार बेहतरीन स्मार्टफोन जिन्हें आप दस हजार के रेंज में परचेस कर सकते हो। यदि आप मई के महीने में कोई फोन परचेस करने की प्लानिंग कर रहे हो, अभी बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया वगैरह आ रहा है और आपका बजट ही नहीं है, दस हजार का बजट है, तो भाई ये जो चार स्मार्टफोन मैं आपको बताए हैं अभी, इनमें से कोई एक स्मार्टफोन के साथ में आप जा सकते हो, डिसेंट लेवल पे गेमिंग वगैरह कर सकते हो। यदि मैं आपको यहाँ पे अपना रिकमेंडेशन देना चाहूँ, इनमें से आप कौन से फोन के साथ में जा सकते हो, तो सबसे पहला फोन तो यदि आपको कैमरास वगैरह चाहिए तो Redmi 9 पावर के साथ में आप जा सकते हो, अच्छे खासे कैमरास मिल जाते। लेकिन वही यदि आपको गेमिंग करना का है तो मैं बोलूंगा Realme Narzo 30A ये डिवाइस बेटर होने वाला है। और दूसरा अगर आपको चाहिए तो Redmi 9 Prime, ये डिवाइस एकदम बैलेंस्ड डिवाइस है, इसके साथ में आप जा सकते हो। आप लोग भी बता देना कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आपको क्या लगता है, आपको कौन सा डिवाइस इन चार स्मार्टफोन में से सबसे ज्यादा पसंद आया।
आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया आया हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि इस तरीके की डेली टेक वीडियोस आपको मिलती है हमारे चैनल पर डेली बेसिस पे। तो फिलहाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।